नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं गेल इंडिया लिमिटेड के बारे में। दोस्तों कल इसके क्वार्टर थ्री के नतीजे आ चुके हैं और नतीजों के अंदर हम लोगों को शानदार फेरबदल देखने को मिला है। तो प्रॉफिट के अंदर लगभग 19% के आसपास जंप देखने को मिल रही है, प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो कह, कह सकते हैं कि नतीजों के अंदर हम लोगों को अच्छा खासा फेरबदल देखने को मिला है। तो अब पॉजिटिव रुझान देखने को मिला है। कंपनी का स्टॉक प्राइस लगभग एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। कल भी हमें स्टॉक्स के अंदर तेजी देखने को मिली थी और आज भी हमें स्टॉक्स के अंदर पॉजिटिव रुझान देखने को मिल सकते हैं। बट अब आप, आपने देखा कि शॉर्ट टाइम के अंदर आपको जो है ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न भी देखने को मिलते हैं। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अब आप किस तरीके की रणनीति इस कंपनी के अंदर बना सकते हैं। वैसे तो अगर बिजनेस मोमेंटम को समझने की कोशिश करेंगे तो लगातार ग्रोथ देखने को मिल रही है। मुझे ये कंपनी लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही शानदार दिखाई दे रही है, क्योंकि अभी फिलहाल में एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास स्टॉक्स दिखाई दे रहा है। कहने का मतलब ये है कि गेल कंपनी के अगर वर्क के बारे में आप जानने की कोशिश करेंगे तो गेल जो है पाइपलाइन बिछाने का काम करती है, चाहे वो सीएनजी की हो चाहे वो एलपीजी की हो, किसी की भी पाइपलाइन हो वो गेल इंडिया जो है बिछाने का काम करती है। तो आप जानते हैं कि अगर आप थोड़ा सा पीछे चलेंगे कि लगभग चार पाँच साल दस साल तब तक आपको जो है इतनी प्रोग्रेस देखने को नहीं मिलती मिली थी इस फील्ड के अंदर। बट अब लगातार जो है हमें मोमेंटम दिखाई दे रहा है हाई। तो कहने का मतलब ये है कि अच्छा खासा जो है प्रोग्रेस इन कंपनियों को सीधी सीधी आपको देखने को मिलने वाली है। वैसे भी अगर मैं बात करूँ, जब ये कंपनी हम लोगों को लगभग तीन सौ रुपये से ऊपर कारोबार करती हुई नज़र आ रही थी तो वहाँ से स्टॉक स्प्लिट हुआ था। उसके बाद में कोरोना वायरस आ गया, वापस से गिरावट देखने को मिली, बट अब धीरे धीरे करके सही वापस से अच्छा खासा मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से रिटर्न अगर आप सोचते हैं कि किसी कंपनी से आपको अच्छे खासे रिटर्न मिल जाए तो गेल से बेहतर मुझे कोई ऑप्शन दिखाई दे नहीं रहा है, क्योंकि फ्यूचर प्रोस्पेक्टस काफ़ी शानदार दिखाई दे रहा है गेल इंडिया का। तो लगभग एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास चल रहा है। तो लॉन्ग टर्म के लिए कितना माल आप खरीदना चाहते हैं, कितनी खरीदारी आप कर, करना चाहते हैं, तो ये सबसे बड़ा सवाल अक्सर हम लोगों के सामने निकल के आता रहता है। पहली बात तो ये है कि आपको कभी भी किसी भी कंपनी के अंदर ये नहीं सोचना चाहिए कि भाई आज मैं इसके अंदर ख़रीदारी करता हूँ और कल मुझे अच्छा खासा मुनाफा मिल जाए, मुझे उसके लिए वेट करना पड़ेगा। ये चीज़ आप सोच कर चलेंगे तो आप जो है कभी भी परेशान नहीं होंगे। दूसरी बात यह है कि आपको हमेशा इस चीज़ को सोचकर चलना चाहिए कि आज गेल एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास चल रहा है और कल के दिन अगर इसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली तब मैं क्या करूँगा। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप नीचे की तैयारी करके चलते हैं तो तब आप जो है अच्छा खासा मुनाफा लॉन्ग टर्म के अंदर ज़रूर कमाने वाले हैं। तो एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास चल रहा है, माल उतना ही खरीदना है कि अगर इसके अंदर गिरावट इतनी भयंकर भी हम लोगों को देखने को मिले कि ये स्टॉक्स आपको खुदा ना खास्ता अस्सी रुपये के आसपास तक भी जाता हुआ दिखाई दे, तो कहने का मतलब यह है कि आप वहाँ तक भी कैपेबल हों, एवरेज कर सकें और आपको पता है कि लॉन्ग टर्म के अंदर कंपनी में जान है तो अच्छा खासा मुनाफा, अच्छी खासी रिटर्न जो है हमें कंपनी के अंदर जरूर देखने को मिलेंगे। तो अब, अब आप इस चीज़ को ऑब्जर्व करके चल सकते हैं कि अभी फ़िलहाल में आपने देखा कि लगभग पाँच दिनों का जो कारोबार रहा है स्टॉक्स के अंदर, कंसोलिडेशन का मूड हमें देखने को मिला। लगभग एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा था। वहाँ से up and down, up and down का सिलसिला लगातार बनता रहा। ना तो इसके अंदर हम लोगों को ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है और ना ही इसके अंदर हम लोगों को ज़्यादा बढ़त देखने को मिली है। बट अगर आप ओवरऑल मोमेंटम देखने की कोशिश करेंगे तो पिछले एक महीने में अच्छे खासे मूव हमें कंपनी के अंदर देखने को जरूर मिले हैं। लगभग एक सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था, वहाँ से गिरावट हमें देखने को जरूर मिली है, बट नीचे के लेवल से धीरे धीरे करके सही वापस से रिकवरी का मोमेंटम अब हमें इस कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर देखें तो छः महीने में भी रिटर्न प्रोफाइल काफ़ी अच्छी हो गई है। नीचे के लेवल से अच्छे खासे रिटर्न भी हम लोगों के बन चुके हैं। एट्टी थ्री रुपीज़ के आसपास, इससे भी नीचे ये स्टॉक्स चला गया था, वहाँ से लेकर अब तक जो है हम लोगों के लगभग सिक्सटी वन परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स बन चुके हैं। तो कहने का मतलब ये है कि मोमेंटम हाई है और रिटर्न प्रोफाइल भी अच्छी खासी मेंटेन हो रही है। अब बस सोचना है लॉन्ग टर्म के बारे में, क्योंकि क्या है कि अगर आप इस पिछला एक साल देखने की कोशिश करेंगे तो अच्छा खासा आपको नीचे के लेवल से रिटर्न भी बन चुके हैं। लगभग सत्तर रुपये से नीचे ये स्टॉक चला गया था, वहाँ से लेकर अब तक धीरे धीरे करके से ही वापस से रिकवरी का सिलसिला बना हुआ है। अब लॉन्ग टर्म के हिसाब से किस तरह की ये कंपनी दिखाई दे रही है, तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से दो तीन चीज़ों को आपको जो है ज़रूर एक बार देख लेना चाहिए। सबसे पहली बात तो यह है कि चार्ट किस तरीके के हैं। देखिए चार्ट का मोमेंटम समझने की कोशिश करेंगे तो ओवरऑल आपको ट्रेंड जो है अप दिखाई दे रहा है, बट शॉर्ट टाइम में हमें गिरावट ज़रूर देखने को मिली है। तो ऐसा नहीं है कि ये स्टॉक्स गिर गया है तो ऊपर नहीं जा सकता, बिल्कुल जाएगा। लॉन्ग टर्म के अंदर ये वापस आपको जो है इसी तरीके का मोमेंटम दिखाता हुआ नजर आने वाला है। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो बहुत ही मजबूत सिचुएशंस इस समय कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। बट अब जो सबसे बड़ी समस्या दिखाई दे रही है वो है सिर्फ खरीदारी की, और कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको सिर्फ कम शेयर्स खरीदने हैं और सिर्फ नीचे की तैयारी करनी है। आपको सिर्फ ये सोचना है कि स्टॉक्स ऊपर नहीं जाएगा, स्टॉक्स नीचे जाएगा, तो आपका डेफिनेटली जो है इसके अंदर पैसा बनने वाला है। अगर सेल्स ग्रोथ की बात करें तो पाँच साल में लगभग साढ़े चार परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है। तीन साल में लगभग चौदह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखाता हुआ नजर आ रहा है। बट पिछला एक साल थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट रहा है कंपनी के लिए। अगर बात करें प्रॉफिट की स्थिति किस तरीके से दिखाई दे रही है तो चार्ट मात्र से ही आप समझ गए होंगे कि अच्छा खासा प्रॉफिट कंपनी को होता हुआ नजर आ रहा है। पाँच साल के दौरान साढ़े सोलह परसेंट से ज़्यादा के हम लोगों को अप मूव देखने को मिले हैं। इसी तरीके से पिछले तीन साल में लगभग तेईस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली और पिछला एक साल भी बेहतरीन रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं तो पॉजिटिव सेंटीमेंट्स बराबर हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं पिछले एक साल, तीन साल और पाँच साल के दौरान। इसी तरीके से अगर आर ओ सी को देखने की कोशिश करेंगे तो ये भी हम लोगों को पॉजिटिव ही दिखाई दे रहा है। पिछले पाँच साल में पंद्रह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है, तीन साल में भी पॉजिटिव रहा है और एक साल के दौरान भी गजब का मोमेंटम कंपनी के अंदर देखने को मिला है। अब दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न्स को देखें तो लगभग प्रमोटर्स की हिस्सेदारी बावन परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। डीआईएस की हिस्सेदारी लगभग अट्ठाईस परसेंट से ज़्यादा की देखने को मिल रही है। एफआईएस भी एक्टिव हैं, डीआईएस एक्टिव हैं और पब्लिक के इन्वॉल्वमेंट भी हमें इस कंपनी के अंदर बराबर देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों समझने की कोशिश करते हैं कि अब लॉन्ग टर्म में कंपनी के अंदर जो हम लोगों को रिएक्शन देखने को मिलेगा तो सबसे पहले तो ये जानेंगे कि पिछला इतिहास किस तरीके का रहा है, कंपनी के पिछले जो क्वार्टर रहे हैं उसके अंदर हम लोगों को किस तरीके के चेंजेस देखने को मिल रहे हैं और पिछले जो साल रहे हैं उसके अंदर हम लोगों को किस तरीके के चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करें अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर, अभी फिलहाल में जो क्वार्टर जो रिजल्ट आए हैं वो अपडेटेड नहीं है, तो इससे पहले के जो रिजल्ट हैं मैं उनको आपको बताने की कोशिश करता हूँ। सितंबर 2019 के अंदर अठारह हज़ार करोड़ के आसपास नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिली थी।
और उसके बाद जो है लगातार जो है डिसअपॉइंटमेंट आपको देखने को मिली है, सत्रह हज़ार करोड़ वापस से गिरावट वाला रहा मार्च 2020, सत्रह हज़ार सात सौ पचपन करोड़। उसके बाद हम लोगों को फिर गिरावट देखने को मिली जून 2020 के अंदर। बट अगर देखें तो सितंबर 2020 का क्वार्टर हम लोगों को जिस तरीके से दिखाई दे रहा है तो प्रोग्रेस देखने को मिल रही है। इसी तरीके से प्रॉफिट के अंदर हम लोगों को अप एंड डाउन का सिलसिला देखने को मिल रहा था, बट दो तीन, दो क्वार्टर से यानी कि जो जून 2020 का क्वार्टर था और सितंबर 2020 के क्वार्टर में हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है। तो ये तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बात हुई। अब देखें तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से कंपनी किस तरीके की दिखाई दे रही है। तो 2016 के अंदर इक्यावन हज़ार करोड़ के आसपास नेट सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रही थी। वापस से 2017 के अंदर अड़तालीस हज़ार करोड़ डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली। उसके बाद 2018 में तिरपन हज़ार करोड़ से ऊपर हम लोगों को नेट सेल्स ग्रोथ बढ़ती हुई नजर आई। 2019 के अंदर लगभग पिछहत्तर हज़ार करोड़ से ऊपर का डेटा देखने को मिल रहा है। मार्च 2020 की बात करें तो इकहत्तर हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ के आसपास डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल रही है। तो कहने का मतलब ये है कि मार्च 2020 में गिरावट रही। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट के अंदर हमें किस तरीके के बदलाव देखने को मिल रहे हैं तो 2200 करोड़ से ऊपर 2016 के अंदर हम लोगों को प्रॉफिट होता हुआ नजर आया था। उसके बाद 3500 करोड़, 4600 करोड़, फिर उसके बाद 6000 करोड़, 6620 करोड़। तो प्रॉफिट की स्थिति हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रही है। कहने का मतलब है कि लॉन्ग टर्म के अंदर कंपनी को अच्छा खासा प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है। तो सिर्फ लॉन्ग टर्म के बारे में सोचिएगा और अच्छा खासा मुनाफा आपको कंपनी से जरूर देखने को मिलने वाला है। फिलहाल में दोस्तों जो लोग नए हैं Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो UPSTOX के अंदर एक ऑफर चल रहा है, फ्री में Demat Account ओपन हो रहे हैं। यहाँ किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे Demat Account ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.